Free Subscribe कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ, रोज पाएँ awesome knowledge videos.
PPC digital marketing की दुनिया में एक और बड़ा टर्म, एक बड़ा नाम, इसका आप आए दिन सुनते रहते होंगे नाम। होती क्या है PPC, काम कैसे करती है, छोटे से वीडियो में ज़्यादा मतलब समझाऊँगा संक्षेप में। देखते रहिए इस वीडियो को आगे। मेरा नाम है हुसैन, आप देख रहे हैं Jawabibaba channel. Let's begin. PPC की फुल फॉर्म होती है pay per click. ये इंग्लिश में सुनकर ही समझ में आ रहा है कि क्लिक के हिसाब से पैसे। ये डिजिटल एडवर्टाइजमेंट से जुड़ी हुई है, यानी कि ऑनलाइन एडवर्टाइजर्स जब अपने एड्स दिखाते हैं और उनके ऊपर लोग क्लिक करते हैं तो जितने क्लिक्स उसके हिसाब से उन एडवर्टाइजमेंट्स का बिल बनता है जो कि एडवर्टाइज़र को देना पड़ता है। जैसे आपने सर्च किए स्पोर्ट्स शूज़ और उसमें रिजल्ट्स आ गए, गूगल ने दिखा दिया कि भाई ये यहाँ से जूता ले लो, नाइकी से ले लो, प्यूमा से ले लो। लेकिन कुछ एड्स होते हैं जो आपको गूगल के टॉप पे या साइड में दिखते हैं, वो जो एड्स हैं वो पेड एड्स हैं। तो ये एक PPC का एग्जाम्पल है। इस पे जब यूज़र्स क्लिक करेंगे तो जितने क्लिक्स हो रहे हैं उसके हिसाब से ही पेमेंट करनी पड़ती है। और ये क्यों किए जाते हैं, ये बहुत आसान है। जिस वजह से टीवी पे ऐड आते हैं उसी वजह से गूगल पे ऐड आते हैं। कमर्शियल एक्टिविटी है, जितने ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट होंगे उतने ज़्यादा ज़्यादा बायर्स आने के चांसेस होते हैं, उतने ज़्यादा बिजनेस बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए ये एक एडवर्टाइजमेंट से जुड़े से जुड़ी हुई टर्म है। PPC ज़्यादातर यूज़ होती है गूगल paid search के लिए, जो गूगल पे जो paid search, जो पेड एड्स दिखते हैं। लेकिन और भी बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट्स इसी मॉडल पे चलते हैं, जैसे कि banner ads, remarketing ads. Remarketing के ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ। तो कुछ ऐसे ऐड जैसे आप मोबाइल में कुछ सर्च कर रहे हो, अचानक एक पॉपअप आ गया, बैनर आ गया, कोई वेबसाइट देख रहे हो बैनर लगा हुआ है, Facebook देख रहे हो उसमें साइड में बैनर्स लगे हुए हैं, एडवर्टीजमेंट दिख रही है, जितना आप क्लिक कर रहे हो। ये सबसे बढ़िया बात, Youtube आप देख रहे हो, Youtube में भी जो वीडियोस में ऐड आ रहे हैं उसमें अगर आप उस पर क्लिक कर देते हो तो कई बार आपको ऐड के हिसाब से पे करना पड़ता है। अगर आप अपने वीडियो को Youtube पे ऐड करके चला रहे हो, उसकी एडवर्टीजमेंट दे के आप उस वीडियोस पे व्यूज़ लाना चाह रहे हो, तो जितने ज़्यादा व्यूज़ होंगे, जितने ज़्यादा क्लिक्स होंगे आपके ऐड पे, आपको उसके हिसाब से पे करना पड़ेगा। तो ये pay per click का बहुत ही आसान सा मॉडल है। अब बात करते हैं कि ये काम कैसे करता है। दोस्तों, काम करने के लिए pay per click ये ऑक्शन बेस्ड मॉडल के थ्रू गूगल ये अपने paid search पे ऐड चलाता है। ऑक्शन बेस्ड यानी कि कीवर्ड्स, जिन क्वेरीज पे, जिन कीवर्ड्स पे आपको अपना ऐड चलाना है या आप चाहते हो कि आपका ऐड दिखे, उन कीवर्ड्स के ऊपर आप बिडिंग करते हो, ठीक है। लेकिन ये बिडिंग इतनी आसान नहीं है कि अगर आपके पास पैसा है तो आपने सबसे ज़्यादा बिड कर दिया और आपका ऐड दिख गया।
मिसाल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ कि जैसे नाइकी एक जूते बनाने की बहुत बड़ी कंपनी है और उसके अलावा भी कई छोटी मोटी कंपनियाँ हैं। तो अगर सिर्फ पैसे ख़रीदने से ही आप सारे एड्स अपने कैप्चर कर सकते तो नाइकी जैसी बड़ी कंपनियों के लिए बहुत आसान है। वो गूगल को बहुत पैसा दे देगा कि भैया कोई भी जूता टाइप करे सिर्फ मेरा मेरा ऐड दिखाइयो और किसी का मत दिखाइयो। क्या ऐसा पॉसिबल है? ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो गूगल ने और जितने जो दूसरे सर्च इंजन्स हैं उन्होंने भी इस चीज़ को टैकल करने के लिए अपने अल्गोरिथम बनाए बनाए हुए हैं और उस अल्गोरिथम के हिसाब से हर कीवर्ड्स के ऊपर क्वालिटी स्कोर होता है। एक रैंकिंग दी जाती है, एक रैंकिंग दी जाती है हर एक पोटेंशियल एडवर्टाइज़र को। एग्जाम्पल के तौर पर मैं बताता हूँ, मान लो एक कीवर्ड है, ये स्पोर्ट्स शूज़ का मैंने एग्जाम्पल लिया, इसी का लेता हूँ। मान लो ये कीवर्ड है जिसके ऊपर लोगों को बिड करना है, जूते बनाने वाली कंपनीज ही बिड करेंगी। अब बहुत सारी कंपनीज आ गई हैं, नाइकी के बाद बहुत पैसा है, वो कहेगा मैं मेरे से तो जितना मर्जी पैसा ले ले, मेरा ही ऐड दिखाइयो, लेकिन ऐसा नहीं होगा। एक दूसरी कंपनी है जो पर कीवर्ड बिडिंग कम कर रही है, कह रही है कि मैं एक डॉलर ही दूंगा या डेढ़ दो डॉलर दूंगा या एक सेंस दूंगा, दो सेंस दूंगा, लेकिन उनका जो लैंडिंग पेज एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा है। वो बहुत ही उस उस पर्टिकुलर स्पोर्ट्स शू कीवर्ड पे वो बहुत ही रेलेवेंट लैंडिंग पेज दे रहे हैं, यूज़र एक्सपीरियंस दे रहे हैं। जब उस पर यूज़र जाता है क्लिक करके तो उसको एग्जैक्टली वही दिखता है जो वो एक्सपेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पे आपको लगता है कि किसका स्कोर हाई होगा, क्वालिटी स्कोर किसका हाई होगा? ऑब्वियसली उसका होगा। तो कुल मिला के ये जो अल्गोरिथम है ये एग्जैक्टली गूगल रिवील नहीं करता है, रिवील कर देगा तो सब उसको मैच करने लग जाएंगे, लेकिन मोटा मोटा ये जो अल्गोरिथम है तीन चीज़ों के आसपास होता है। एक बिड, कौन कितना पैसा खर्च करने को तैयार है कीवर्ड्स के ऊपर जिनके ऊपर अपना ऐड दिखाना है। दूसरा quality score, quality score calculate होता है कि लैंडिंग पेज एक्सपीरियंस कैसा है, आपकी वेबसाइट पे लोडिंग पेज का एक्सपीरियंस कैसा है, आपका कंटेंट कैसा है, मीडिया जो उसमें रिच मीडिया मीडिया आप दिखा रहे हो या नहीं दिखा रहे हो, रेलेवेंट एक्सपीरियंस दे रहे हो या नहीं दे रहे हो, कीवर्ड से रिलेटेड ही है, रेलेवेंट ही है आपका जो एक्सपीरियंस है वो दिखा रहे हो नहीं दिखा रहे हो, तो इसके आसपास क्वालिटी स्कोर घूमता है। मोबाइल साइट आपकी है या नहीं है, ये सब क्वालिटी स्कोर इसके आसपास घूमता है। दूसरा होता है फॉर्मेटिंग। फॉर्मेटिंग के भी इसमें स्कोर्स जुड़ते हैं क्वालिटी में। फॉर्मेट में जो भी आप ऐड दे रहे हो उसमें आप डिटेलिंग क्या क्या दे रहे हो, क्या आपके ऐड के साथ साथ एक फ़ोन नंबर भी है, आप ऐड दे रहे हो मतलब आप एक बिजनेस हो, आप चाहते हो आपके पास लोग क्लिक करें, आपको कॉन्टैक्ट करें, तो क्या आप कुछ एडिशनल फॉर्मेट्स उसमें ऐड कर रहे हो ऐड के साथ, क्या आपके पास ये सारी डिटेल्स अवेलेबल है, फ़ोन नंबर है, एड्रेस है। सो इस फॉर्मेटिंग से ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं उस ऐड पे क्लिक करने के यूज़र द्वारा। तो ये तीन बातों के आसपास स्कोरिंग होती है। तो अब जब बिडिंग होगी तो एक क्वालिटी स्कोर्स असाइन हो जाएंगे on the basis of these three factors. जितने भी लोग बिड कर रहे हैं उस क्वालिटी स्कोर के हिसाब से जिसका स्कोर सबसे ज़्यादा अच्छा होगा उसका ऐड दिखेगा उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, जब तक कि उसने पैसे पे रखे हैं उस कैंपेन के। उस, उस, उस हिसाब से उसको एक टाइम अलॉट हो जाता है कि हाँ भाई इस टाइम के लिए आपका ये ऐड चलेगा इस पर्टिकुलर कीवर्ड पे। तो इस तरीके से मोटा मोटा ये, ये पे, पेड पर क्लिक PPC काम करती है। बहुत ही आसान है। आप भी गूगल पे जाके अपना एडसेंस अकाउंट बना सकते हो और अगर कोई वेबसाइट, कोई ब्लॉग वेबसाइट चला रहे हो तो उस पर ऐड शुरू कर सकते हो, या Youtube वीडियो बना रहे हो तो Youtube वीडियोस भी आप अपने एडसेंस के थ्रू PPC बेस्ड एड्स अपने शुरू कर सकते हो। तो ये थी छोटी सी वीडियो PPC के बारे में। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक, Share और Subscribe करना मत भूलिए। I will see you in the next one. Thank you.